हेलो बच्चों, let's read this question. Let alpha and beta be real numbers such that minus pi by 4 is less than beta is less than 0 is less than alpha is less than pi by 4. If sin alpha plus beta is equal to 1 upon 3 and cos alpha minus beta is equal to 2 upon 3, then the greatest integer less than or equal to sin alpha upon cos beta plus cos beta upon sin alpha plus cos alpha upon sin beta plus sin beta upon cos alpha whole square. तो हमें देखो ग्रेटेस्ट इंटीजर लेस देन और इक्वल टू ये पूरा टर्म बताना है क्या होगा। स्टार्ट कर लेते हैं हमारे की कॉन्सेप्ट से। तो देखो की कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा, हम जानते हैं एक फॉर्मूला कि cos A cos A cos B plus minus sine A sine B, ये किसके इक्वल होता है, cos A minus plus B. यानी जब इधर हम प्लस का साइन लेंगे इधर हमें माइनस का साइन लेना पड़ेगा, और इधर जब माइनस का साइन लेंगे इधर प्लस का साइन लेना पड़ेगा। ठीक है, तो अब देखो टर्म क्या है, सबसे पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखते हैं। साइन अल्फा अपॉन में कॉस बीटा प्लस में, अब मैं क्या कर रहा हूँ ये वाला टर्म इसके साथ लिख रहा हूँ, ठीक है, तो कॉस अल्फा अपॉन में साइन बीटा प्लस में, अब ये वाला टर्म लिख रहे हैं अपन कॉस बीटा अपॉन में साइन अल्फा प्लस में लास्ट वाला टर्म जो कि साइन बीटा अपॉन में कॉस अल्फा है। ठीक है, ऐसे लिख लिया, इसका होल स्क्वायर है। तो अब देखो इन पहले दो टर्म्स में से हम एलसीएम ले लेते हैं, तो साइन बीटा कॉस बीटा तो एलसीएम आ जाएगा, sine beta cos beta LCM आ गया, तो ऊपर बन जाएगा sine alpha sine beta plus में cos alpha cos beta, cos alpha cos beta same देखो इसी तरह यहाँ पे साइन अल्फा कॉस अल्फा ये एलसीएम आ गया, तो ऊपर बन जाएगा cos alpha cos beta plus में साइन अल्फा साइन बीटा, ये बन चुका है और इसका होल स्क्वायर भी चल रहा है। तो फर्दर अब ऊपर तो फॉर्मूला बन गया कि इसका कॉस अल्फा माइनस बीटा का और इधर भी कॉस अल्फा माइनस बीटा का, यानी देखो ये बन गया हमारे पास में ऊपर cos alpha minus beta upon में, अपॉन में देखो यहाँ पे हम क्या करते हैं टू से मल्टीप्लाई करते हैं और टू से डिवाइड भी कर लेंगे, तो जो डिवाइड वाला टू है वो ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे two cos alpha minus beta आ गया और नीचे जो two sine beta cos beta वो किसका फॉर्मूला है, साइन टू बीटा का, ठीक है, और प्लस में इसी तरीके से यहाँ पे भी करेंगे तो two cos alpha minus beta तो ऐसे आ गया और होल अपॉन में, होल अपॉन में बन गया ये साइन टू अल्फा का फॉर्मूला। ठीक है, अब इसको फर्दर हम थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे तो इसका भी होल स्क्वायर भी लिखा हुआ है। ठीक है, तो अब देखो इसको कैसे लिख रहे हैं हम, इसको तो ऐसे ही रहने दिया two cos alpha minus beta, क्योंकि इसकी वैल्यू तो हमें पता है, हम रख देंगे। अपॉन में साइन टू बीटा को हम कैसे लिख सकते हैं, देखो sine, sine alpha plus beta minus alpha minus beta, इस तरीके से लिखा जा सकता है ना। ठीक है, इस तरीके से हमने लिख लिया साइन टू बीटा को प्लस में इधर two cos alpha minus beta ऐसे ही रहने दिया और साइन टू अल्फा को लिख देंगे sine साइन अल्फ़ा या ऐसे बोल देते हैं चलो, क्योंकि हमें टू अल्फ़ा लाना है ना इधर तो साइन अल्फ़ा माइनस बीटा, ठीक है, और माइनस में माइनस में, या चलो इसको ऐसे लिख लेते हैं, अल्फ़ा प्लस बीटा, ठीक है, माइनस में माइनस अल्फ़ा और और यहाँ पे प्लस का बीटा, ऐसे लिख लिया हमने इसको, ठीक है। तो जब ये ब्रैकेट ओपन करेंगे तो alpha plus alpha two alpha हो जाएगा और बीटा माइनस बीटा ज़ीरो हो जाएगा अगेन, ठीक है। तो इसको हमने ऐसे लिख लिया है और इसका भी होल स्क्वायर भी लिखा हुआ है। तो ऐसे लिखने से फ़ायदा क्या होगा, देखो कॉस अल्फ़ा माइनस बीटा का वैल्यू तो हमें पता है टू अपॉन थ्री है, तो अगर हम साइन अल्फ़ा माइनस बीटा का वैल्यू लिखेंगे ना तो हम जानते हैं साइन थीटा क्या होता है, square root of one minus cos square theta, तो one minus cos alpha minus beta का होल स्क्वायर यानी फोर अपॉन नाइन इधर, तो आ जाएगा root of nine minus four यानी फाइव अपॉन में नाइन, यानी बन गया रूट फाइव अपॉन में थ्री, ये वैल्यू आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो टू मल्टीप्लाई में कॉस अल्फ़ा माइनस बीटा का वैल्यू पता है टू अपॉन थ्री है, होल अपॉन में इधर साइन ए माइनस बी वाला फॉर्मूला लगा देते हैं, ठीक है। तो ये देखो किस हिसाब से बन जाएगा, साइन ए यानी साइन अल्फ़ा प्लस बीटा साथ में आता है कॉस बी यानी कॉस अल्फ़ा माइनस बीटा, बीच में माइनस है तो माइनस लगा दिया, और साइन बी यानी साइन अल्फ़ा माइनस बीटा और कॉस ए यानी कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा, ये टर्म बन गया। प्लस में इधर भी टू मल्टीप्लाई में टू बाई थ्री आ जाएगा। अब ये देखो ब्रैकेट जब हम ओपन करेंगे ना तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं sine alpha plus beta plus में अल्फ़ा अल्फ़ा और माइनस बीटा, इस तरीके से लिखा जा सकता है इस टर्म को। तो कुल मिला के साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा करने पे क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे इसका फॉर्मूला होगा साइन अल्फ़ा प्लस बीटा साथ में कॉस अल्फ़ा माइनस बीटा और प्लस में sine alpha minus beta cos alpha plus beta, ये बन गया है। और इसका भी होल स्क्वायर भी है, इसका होल स्क्वायर भी है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, देखो फोर अपॉन थ्री आएगा, उसका होल स्क्वायर करेंगे तो नाइन, सॉरी फोर का स्क्वायर तो सिक्सटीन अपॉन में थ्री का स्क्वायर नाइन, ये बाहर आ गया। और वन अपॉन में अब इधर वैल्यूज रखते हैं, साइन अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू हमें पता है वन अपॉन थ्री है, कॉस अल्फा माइनस बीटा का वैल्यू हमें पता है टू अपॉन थ्री है, minus sine alpha minus beta का वैल्यू हमें पता है रूट फाइव अपॉन थ्री है, कॉस अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू देखो साइन अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू पता है तो कॉस अल्फा प्लस बीटा भी निकाल ही सकते हैं, square root of one minus one by three का स्क्वायर यानी वन बाई नाइन, तो ये हो जाएगा नाइन माइनस वन यानी एट, एट होता है टू रूट टू अपॉन में थ्री, ये बन जाएगा टू रूट टू अपॉन में थ्री, तो इधर आ जाएगा टू रूट टू अपॉन में थ्री, ये टर्म आ गया। प्लस में इधर भी वन अपॉन में साइन अल्फा प्लस बीटा, इसका वैल्यू क्या है, साइन अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू वन बाई थ्री है, कॉस अल्फा माइनस बीटा का वैल्यू टू बाई थ्री है प्लस में प्लस में देखो, आगे है sine alpha minus beta root five by three और कॉस अल्फ़ा प्लस बीटा यानी टू रूट टू अपॉन में थ्री इसका अभी होल स्क्वायर भी चल रहा है, ठीक है? तो अब सिंप्लीफाई करते हैं टर्म्स को एलसीएम लेके। तो देखो सिक्सटीन अपॉन नाइन तो बाहर है। अब एलसीएम लेंगे ऊपर तो यहाँ पे तो देखो थ्री मल्टीप्लाई में थ्री नाइन बनेगा, यहाँ भी नाइन बनेगा तो नाइन ऊपर आ गया, ठीक है? तो नाइन ऊपर आ गया, अपॉन में देखो क्या बच जाएगा, टू माइनस में टू माइनस में इधर टू मल्टीप्लाई में रूट फाइव मल्टीप्लाई में रूट टू, यानी ये कुल मिला के टू रूट टेन हो गया, ठीक है? और यहाँ भी देखो इसी तरीके से प्लस में आ जाएगा नाइन ऊपर और अपॉन में इधर आ गया टू प्लस में two root ten, two plus में टू रूट टेन ये टर्म आ रहा है, इसका होल स्क्वायर है। तो अब देखो नाइन का स्क्वायर जो होता है एट्टी वन होता है, वो बाहर आ गया, अपॉन में नाइन है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं, तो two minus two root ten multiply में two plus two root ten आएगा, और पहले तो ऊपर आ गया टू प्लस में टू रूट टेन प्लस में two minus two root ten ये आ जाएगा, इसका भी होल स्क्वायर भी करना है। तो नाइन डिवाइड कर देगा एट्टी वन को नाइन टाइम्स, यानी सिक्सटीन मल्टीप्लाई में नाइन है अब तक बार। और यहाँ पे देखो two root ten minus two root ten zero हो गया, यानी फोर बन गया अपॉन में ए माइनस बी मल्टीप्लाई में ए प्लस बी वाली आइडेंटिटी लग गई, तो फोर माइनस में यहाँ पे देखो फोर मल्टीप्लाई में कितना हो जाएगा टेन, ठीक है। तो ये फोर्टी हो गया, ये वैल्यू आ गया, ठीक है। और इसका भी होल स्क्वायर भी हमें करना है ऊपर, यानी कि देखो यहाँ से सिक्सटीन मल्टीप्लाई नाइन ये हो गया फोर मल्टीप्लाई यहाँ पे फोर यानी सिक्सटीन अपॉन में नीचे आएगा माइनस का थर्टी सिक्स, उसका स्क्वायर करेंगे तो थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई में थर्टी सिक्स ही आ जाएगा, ठीक है। अब नाइन मल्टीप्लाई फोर कितना होता है थर्टी सिक्स, ठीक है। फोर मल्टीप्लाई फोर कितना होता है सिक्सटीन, फोर डिवाइड कर देगा थर्टी सिक्स को नाइन टाइम्स, यानी ये सिक्सटीन अपॉन में नाइन बनेगा। इसका अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन लेंगे ना सिक्सटीन अपॉन नाइन का, तो वो कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। तो हमारा रिक्वायर्ड आंसर इस क्वेश्चन के लिए वन होगा, ठीक है। I hope you understood this explanation, best of luck.